नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मज़े में ही होंगे। दोस्तों, आज की ये वाली वीडियो काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है आप लोगों के लिए, बिकॉज आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक ऐसा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक बताने वाला हूँ जिसने यहाँ पे 2750% का dividend अनाउंस किया है एंड इस dividend की जो वैल्यू होने वाली है वो two hundred and seventy five rupees पर स्टॉक के हिसाब से होने वाली है। तो इस वीडियो के अंदर आपको इसी स्टॉक की काफ़ी ज़्यादा डिटेल्स दूंगा, जैसे कि शेयर होल्डिंग पैटर्न्स बताऊंगा, फाइनेंशियल्स एंड फंडामेंटल्स एंड साथ ही साथ मैं यहाँ पे और भी चीज़ों के बारे में बात करूंगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो को कहीं पे भी स्किप मत करना, बिकॉज अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप करोगे तो आप काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिस कर सकते हो इसी स्टॉक के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों, अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूँ आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताता हूँ कौन सा है फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक जिसने यहाँ पे धमाकेदार स्टॉक dividend अनाउंस किया है। दोस्तों, इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इसके कुछ और डिटेल्स के बारे में बता देता हूं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे पास्ट रिटर्न्स की। तो वन डे के अंदर ये स्टॉक लगभग 1.30% अप था। एंड बात करें अगर पास्ट फाइव ईयर्स की, तो पास्ट फाइव ईयर्स के अंदर ये स्टॉक 358.37% अप था। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करें तो ट्वेंटी थाउजेंड ट्वेंटी रुपीज़ के ऊपर में ट्रेड हो रहा है एंड लास्ट फाइव ईयर्स में लॉन्ग टर्म के हिसाब से काफ़ी अच्छे रिटर्न्स दिखाए हैं स्टॉक ने हमें। बात करें अब स्टॉक की परफॉर्मेंस की, तो जो 52 वीक लो है स्टॉक का वो है 15,514 रुपीज़ का एंड 52 वीक हाई है वो है यहाँ पे 23,934.45 रुपीज़ का। तो स्टॉक का जो करंट प्राइस है वो थोड़ा सा अपने 52 वीक हाई की तरफ है, मतलब मिडल में ही है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे 52 वीक हाई की तरफ है, जो कि एक अच्छा सिंबल है स्टॉक को परचेज करने के लिए। अब बात करते हैं इस कंपनी के फंडामेंटल्स की। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन की। तो जो इस कंपनी की मार्केट कैप है वो यहाँ पे है 41,994 करोड़ की, जो कि इसे एक लार्ज कैप कंपनी बनाता है। बात करें अब इस स्टॉक के पीई रेशियो की, तो जो पीई रेशियो है वो है यहाँ पे 52.58 का। तो पीई रेशियो 30 के अंदर अच्छा माना जाता है, तो 30 से ऊपर थोड़ा सा ज़्यादा है PE ratio, but long term के हिसाब से ये कवर कर लेगी कंपनी। बात करें पीबी रेशियो की, तो 14.89 का है, इंडस्ट्री पीई यहाँ पे 32.98 का है and debt to equity ratio यहाँ पे 0.05 का है। तो 0.05 का मतलब यहाँ पे कंपनी का जो डेट है वो एकदम जीरो के बराबर है एंड कंपनी का जो अपना डेट है वो कभी भी पे ऑफ कर सकती है। आरओई की बात करें रिटर्न ऑन इक्विटी की, तो वो रिटर्न ऑन इक्विटी यहाँ पे 29.46% की है। एवरेजली यहाँ पे 15% की देखी जाती है, बट 29.46% की काफ़ी अच्छी आरओई हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। बात करें ईपीएस की, तो जो ईपीएस है वो है 375.87 का, dividend यील्ड यहाँ पे 0.73% का है, बुक वैल्यू स्टॉक की 1327 रुपीज़ की है, जो फेस वैल्यू है वो यहाँ पे 10 रुपीज़ की है। दोस्तों, अब यहाँ पे नजर मार लेते हैं इस कंपनी की फाइनेंशियल्स की तरफ। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे रेवेन्यू की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। तो 2018 से लेकर 2022 तक का डेटा है हमारे पास पास्ट फाइव ईयर्स का। तो 2018 के अंदर जो रेवेन्यू था वो था यहाँ पे सेवन करोड़ का। वहीं बढ़ते बढ़ते हर साल बढ़ते बढ़ते 2022 करंट ईयर के अंदर जो रेवेन्यू हो चुका है वो हो चुका है यहाँ पे 4919 करोड़ का। तो आप देखिए तो पास्ट फाइव ईयर्स के अंदर हर साल यहाँ पे रेवेन्यू बढ़ता आ रहा है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अब हम यहाँ पे बात करते हैं प्रॉफिट की, तो 2018 में जो प्रॉफिट था कंपनी का वो यहाँ पे 401 करोड़ का था एंड 2022 जो रिसेंट प्रॉफिट कंपनी ने यहाँ पे रिपोर्ट किया है वो किया है 799 करोड़ का। तो पास्ट फाइव ईयर्स में अप्रॉक्सीमेटली कंपनी का जो प्रॉफिट है वो यहाँ पे डबल हो चुका है एंड अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो हर साल यहाँ पे कंपनी का जो प्रॉफिट है वो बढ़ता हुआ आ रहा है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अब बात करते हैं इस कंपनी की नेटवर्थ की, तो 2018 के अंदर इस कंपनी की नेटवर्थ थी यहाँ पे 1693 करोड़ की, वहीं 2022 के अंदर ये बढ़ करके हो गई है 2820 करोड़ की। पास्ट फाइव ईयर्स में अगर आप हर साल में देखेंगे तो नेटवर्थ भी हर साल बढ़ती आ रही है, जो कि ऑल ओवर फाइनेंशियल्स की काफ़ी एक अच्छी निशानी है, because revenue, profit, net worth तीनों ही सालाना बढ़ते आ रहे हैं इस कंपनी के। तो चलिए दोस्तों अब इस कंपनी की शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की तरफ नजर मार लेते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे जून 2021 का डेटा देखेंगे एंड then उसे कंपेयर करेंगे यहाँ पे जून 2022 से। तो सबसे पहले जून 2021 का देखते हैं तो प्रमोटर्स के पास यहाँ पे 74.99% होल्डिंग थी, रिटेल इन्वेस्टर्स के पास 18.96%, म्यूचुअल फंड हाउसेस के पास 3.42%, अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस के पास में 2.38% एंड फॉरेन इंस्टीट्यूशंस के पास में 0.25%। अब इसे कंपेयर करेंगे हम जून 2022 से, तो जो प्रमोटर्स की होल्डिंग थी वो एकदम सेम है 74.99% से। रिटेल इन्वेस्टर्स की बात करें तो अप्रॉक्सीमेटली 0.6% से यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स की होल्डिंग बढ़ गई है, रिटेल इन्वेस्टर्स ने यहाँ पे परचेजिंग करी है। एंड अब बात करें यहाँ पे अगर म्यूचुअल फंड हाउसेस की, तो म्यूचुअल फंड हाउसेस की करंटली जो होल्डिंग है वो 1.5% से बढ़ चुकी है एंड जो करंट होल्डिंग है म्यूचुअल फंड हाउसेस के पास वो one four point eight four percent है, फोर पॉइंट एट फोर परसेंट। अब बात करें अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस की, तो यहाँ पे अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन ने लगभग टू परसेंट की सेलिंग करी है एंड करंट जो होल्डिंग रह गई है वो रह गई है जीरो पॉइंट फोर परसेंट की। बात करें फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की, तो zero point zero five percent की सेलिंग करी है फॉरेन इंस्टीट्यूशंस ने एंड करंटली जो होल्डिंग है वो जीरो पॉइंट टू परसेंट की रह चुकी है फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की। तो all over share holding patterns की बात करें तो इतने अच्छे नहीं है बट अच्छे हैं बिकॉज प्रमोटर्स ने यहाँ पे और डाइल्यूट नहीं किया है, मिनिमम डाइल्यूशन जितना चाहिए होता है उतना ही डाइल्यूट किया है, सेवेंटी फाइव परसेंट का, मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट डाइल्यूट किया है एंड सेवेंटी फाइव परसेंट अपने पास रखा है एंड बाकी ट्वेंटी फाइव परसेंट मार्केट में यूज़ हो रहा है। अब बात करते हैं इस कंपनी के नाम की, तो कंपनी का नाम है यहाँ पे एबोट इंडिया लिमिटेड। कंपनी का जो एन एस ई कोड है वो है A B B O T I N D I A. Company की अब ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करते हैं तो कंपनी ने यहाँ पे special dividend and final dividend announce किया है। तो यहाँ पे जो फाइनल dividend होने वाला है वो वन फोर्टी फाइव रुपीज़ का होने वाला है एंड जो स्पेशल dividend होने वाला है वो यहाँ पे वन हंड्रेड एंड थर्टी रुपीज़ का होने वाला है। टोटल dividend की बात करें तो टू हंड्रेड एंड सेवेंटी फाइव rupees का टोटल dividend होने वाला है एंड इसकी जो एक्स डेट रहने वाली है वो सेकेंड ऑफ यहाँ पे अगस्त की रहने वाली है। एंड अगर आपको ये dividend पर्पज से स्टॉक को परचेस करना है तो आपको फर्स्ट ऑफ अगस्त से पहले पहले स्टॉक को परचेस कर लेना होगा, ताकि सेकेंड ऑफ अगस्त जो कि एक्स डेट है उससे पहले पहले आपके पास स्टॉक्स आ जाए एंड आपको यहाँ पे dividend का बेनिफिट मिल जाए। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना, बिकॉज फिनो मीडिया के अंदर आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो में, टिल then बाय।